Hello friends, आज हम बात करेंगे मशहूर कवि, गीतकार और लेखक javed akhtar की। जावेद साहब 73 साल के हो गए हैं। javed akhtar का जन्म 17 जनवरी 1945 को Gwalior में हुआ था। उनकी पढ़ाई Lucknow में ही हुई। javed akhtar के पिता निसार अख्तर बॉलीवुड गीतकार और कवि थे। उनकी मां साफिया अख्तर भी एक सिंगर, टीचर और लेखिका थी। सलीम के साथ उनकी जोड़ी ने कई हिट फिल्में दी हैं और 70 से 80 के दशक में दोनों की जोड़ी बॉलीवुड में काफी मशहूर थी। दोनों ने एक साथ मिलकर फिल्म अंदाज, यादों की बारात, जंजीर, दीवार, हाथी मेरे साथी और शोले की पटकथा लिखी है। दोनों की इस जोड़ी को बॉलीवुड में सलीम जावेद के नाम से पहचान मिली। जावेद को 1999 में पद्मश्री से सम्मानित किया जा चुका है और 2007 में उन्हें पद्म भूषण भी मिल चुका है। सलीम और जावेद ने 1987 तक एक साथ काम किया, लेकिन इसके बाद दोनों के बीच मतभेद होने के कारण दोनों ने अपने रास्ते अलग कर लिए। आखिरी बार दोनों ने एक साथ फिल्म मिस्टर इंडिया में काम किया था। अगर उनके निजी जीवन की बात करें तो जावेद ने 1972 में हनी ईरानी से शादी की थी। हनी भी एक लेखिका थी, लेकिन दोनों की यह शादी लंबे वक्त तक नहीं चल पाई और दोनों 1978 में अलग हो गए। इसी दौरान जावेद की नजदीकियां बॉलीवुड की एक्टर शबाना आजमी के साथ बढ़ गई थी और उन्होंने 1984 में शबाना आजमी से शादी कर ली। हनी ईरानी और javed akhtar के दो बच्चे फरहान अख्तर और जोया अख्तर हैं। javed akhtar को उनके काम के लिए 5 बार नेशनल अवार्ड से भी सम्मानित किया जा चुका है। तो दोस्तों, यह थी javed akhtar से जुड़ी कुछ बातें। आप बने रहें YRY18 के साथ। हॉलीवुड, बॉलीवुड और देश विदेश की महान हस्तियों के बारे में जानकारी के लिए इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।